पेरिस ओलंपिक्स 2024 में लगातार भारत के खिलाड़ी शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं। हाल ही में इंडियन हॉकी टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता तो वहीं सिल्वर मेडल भारत के नाम हुआ है Javelin throw में। neeraj chopra ने इतिहास रच दिया है और उन्होंने सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। हालांकि इससे पहले जब टोक्यो में ओलंपिक्स हुए थे तो उन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया, लेकिन कुछ पॉइंट से neeraj chopra पीछे हो गए, लेकिन फिर भी उन्होंने सिल्वर मेडल, पहला सिल्वर मेडल भारत के नाम कराया है Javelin throw में। भारत का सीना गर्व से चौड़ा हो चुका है क्योंकि आज हमारे भारतीय प्लेयर्स जो हैं शानदार तरीके से खेल रहे हैं और लगातार जो जश्न का माहौल है वो देश के अलग-अलग हिस्सों से देखने को मिल रहा है। परिवार में भी खुशी का माहौल है। जितने भी प्लेयर्स गए हैं पेरिस ओलंपिक खेलने के लिए, उनके परिवार के लोग भी काफी खुश नजर आ रहे हैं। इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, अ, इंडियन हॉकी टीम के तमाम प्लेयर्स से बातचीत की और उन्होंने कहा कि आप लोगों ने भारत का नाम रोशन कर दिया है। इससे पहले उन्होंने मनु भाकर से भी बातचीत की थी फोन पर और कहा कि देश की बेटी ने देश का नाम रोशन कर दिया। तो इस तरह बधाई का सिलसिला जो है लगातार जारी है। तो दूसरी तरफ neeraj chopra ने पेरिस ओलंपिक के Javelin throw इवेंट में भारत को सिल्वर मेडल दिलाया। 26 साल के हैं neeraj chopra और 89.45 मीटर दूर भाला फेंक और दूसरा स्थान उन्होंने हासिल किया है। इसी के साथ नीरज लगातार दो ओलंपिक में मेडल जीतने वाले भारत के तीसरे प्लेयर हो गए हैं। नीरज से पहले रेसलर सुशील कुमार और शटलर पीवी सिंधु ने लगातार दो ओलंपिक में मेडल जीते थे। इससे पहले neeraj chopra ने गोल्ड मेडल अपने नाम किया था, भारत के नाम किया था और अब सिल्वर। पाकिस्तान के अरशद नदीम ने Javelin throw के नए ओलंपिक रिकॉर्ड के साथ गोल्ड मेडल जीता है। वो पहले स्थान पर हैं। उन्होंने 92.97 मीटर दूर Javelin throw किया है। अरशद के दो थ्रो 90 मीटर से ज्यादा के रहे हैं। ग्रेनाडा के एंडरसन पीटर्स ने 88.54 मीटर दूर भाला फेंककर ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है, लेकिन दूसरे स्थान पर भारत के नीरज हैं। भारत के नीरज, अगर उनकी उपलब्धि की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तारीफ की और कहा कि एक्सेलेंस का एक बेहतर उदाहरण नीरज आपसे बेहतर कोई हो ही नहीं सकता, आप तो चैंपियंस के भी चैंपियन हैं, इस तरह की बातें कहते नजर आए। हालांकि इससे पहले विनेश फोगाट के लिए भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक पोस्ट किया था। इंजरी होने के बाद भी neeraj chopra ने शानदार प्रदर्शन किया और neeraj chopra ने इस बात पर कहा कि वो फर्स्ट भी आ सकते थे, लेकिन उनका ध्यान जो है वो इंजरी पर था, शायद इसीलिए वो फर्स्ट नहीं आ पाए, वो गोल्ड नहीं ला पाए। लेकिन सिल्वर को लेकर उन्होंने कहा कि शायद आज मेरी किस्मत में सिल्वर ही लिखा था और मैं सिल्वर ही भारत के लिए ला पाया। उन्होंने क्या कहा आपको सुनाते हैं।
नहीं, बिल्कुल कंपटीशन बहुत अच्छा था और वही है, अ, हर किसी दिन किसी एथलीट का दिन होता है। आज अरशद का दिन था, अ, कभी जब बात करें टोक्यो की और, अ, बुडापेस्ट की, वहाँ पे अपना दिन था, या एशियन गेम्स में अपना दिन था। तो हर एक एथलीट का, अ, जो बॉडी है वो एक, एक उस दिन अलग ही उसमें होती है, अ, हर चीज़ परफेक्ट होती है, जैसे आज अरशद की थी। अ, अपना भी काफ़ी अच्छा रहा, लेकिन फिर भी कुछ मुझे लग रहा है कि कुछ चीज़ें हैं और एक थोड़ी सी इंजरी है, इसको थोड़ा ठीक करके जो फोकस इंजरी की तरफ रहता है खेलते टाइम वो उस पर ना हो और परफॉर्मेंस पे हो, तो थ्रो का तो बहुत अच्छा है, अंदर अंदर थ्रो तो है, पर वो निकलेगी जब भी जब एक बार सब तरीके से फिट हो जाएंगे और मेंटली बिल्कुल तैयार होंगे।
तो सुना आपने neeraj chopra ने क्या कहा। नीरज का इंटरनेशनल करियर 2013 में शुरू हुआ था। तब उन्होंने यूक्रेन में वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप में हिस्सा लिया था। उन्होंने अपना पहला इंटरनेशनल मेडल 2014 में बैंकॉक में हुए यूथ ओलंपिक क्वालिफिकेशन में जीता। तब उन्होंने सिल्वर जीता। 2014 के सीनियर नेशनल में नीरज ने पहली बार 70 मीटर का मार्क पार किया और आज आप देखिए कि ओलंपिक में वो 80 मीटर का जो लाइन है वो पार कर चुके हैं। 2015 में भी 80 मीटर के ऊपर उन्होंने थ्रो किया था जैवलिन। उन्होंने 81 मीटर का थ्रो भी किया है। ये जूनियर कैटेगरी में वर्ल्ड रिकॉर्ड थ्रो था। 2016 में नीरज पंचकुला में सीनियर कैंप में शामिल किए गए। 14 अगस्त 2016 का दिन जब भारतीय javelin thrower Neeraj Chopra ने पोलैंड में अंडर 20 वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में 86.48 मीटर के थ्रो के साथ गोल्ड जीता था। खास बात तो ये है कि उसी समय रियो ओलंपिक चल रहा था और वहां मेंस javelin throw में ब्रॉन्ज जीतने वाले एथलीट का बेस्ट थ्रो 86.48 से भी कम था। तो देखिए neeraj chopra की उपलब्धि कि कैसे उन्होंने मेहनत की और वो इतने ज्यादा आगे बढ़ गए हैं। हालांकि एक किस्सा neeraj chopra का जो काफी ज्यादा मशहूर है वो ये कि जब वो छोटे थे, जब वो 12 साल के थे तो उनका वजन आम लोगों से ज्यादा था। जो आम बच्चों का वजन होता है उससे ज्यादा था, लगभग 70 किलो उनका वजन था। कुर्ता वो पहनते थे और उन्हें हर कोई सरपंच कहता था, जिससे उन्हें बहुत बुरा लगता था। लेकिन आज ये सरपंच जो है वो गोल्डन बॉय के नाम से जाना जाता है पूरे देश में ही बल्कि पूरे विश्व में गोल्डन बॉय के नाम से इंडिया का जो गोल्डन बॉय है उसे neeraj chopra को कहते हैं। और अरशद की अगर बात करें तो आज अरशद की भी तारीफ खूब हो रही है, जो कि पाकिस्तान के प्लेयर हैं और जिन्होंने javelin throw में 90 मीटर का जो javelin throw है वो पूरा किया है। हालांकि अरशद का भी एक छोटा सा किस्सा आपको बता देते हैं। कहा यह जाता है कि अरशद बहुत ही गरीब फैमिली से थे। अरशद के 8 भाई बहन और उनमें से तीसरे नंबर पर अरशद रहे हैं, जिनके पास भाला खरीदने का भी पैसा नहीं था। वो प्रैक्टिस भी जब करते थे तो वो लोगों से चंदा इकट्ठा करते थे और फिर जाकर उन्होंने भाला खरीदा है। हालांकि अब कहा यह जा रहा है कि अरशद की मेहनत रंग लाई है और जो मेहनत उन्होंने की है, क्योंकि पाकिस्तान की सरकार पैसे खर्च नहीं करती है खिलाड़ियों पर, सिर्फ क्रिकेट में पाकिस्तान की सरकार जो है पैसा खर्च करती है, लेकिन जो उम्मीद थी अरशद को कि काश मेरे लिए भी पैसे खर्च होते और मैं भी विश्व पटल पर अच्छे से खेल पाता, तो पाकिस्तान की सरकार ने जो पैसे खर्च किए वो पैसा वसूल हुआ और अरशद गोल्ड लेकर जा रहे हैं पाकिस्तान के लिए। हालांकि अरशद ने एक किस्सा और भी जो साझा किया है बातचीत के दौरान, वो ये कि उन्होंने कहा कि बहुत ही कम उम्र में उन्होंने कोशिश की थी Javelin throw सीखने की, लेकिन उनकी रुचि बहुत ज़्यादा क्रिकेट और अन्य गेमों में थी, इतनी ज़्यादा रुचि उनकी थी नहीं। बावजूद इसके उन्होंने प्रैक्टिस की जब Javelin throw की, तब जाकर उन्होंने एक लक्ष्य हासिल किया। नीरज और अरशद 2016 से ही कई बार एक साथ खेलते हुए आए हैं और 5 बार के मैच में उन्होंने कई बार हार का सामना किया है। कई बार ऐसा हुआ है कि सिर्फ एक एक पॉइंट नंबर से नीरज से पीछे रहे हैं अरशद। लेकिन जब आज जो है रिजल्ट्स आए, जब हाल ही में जो रिजल्ट्स आए हैं पेरिस ओलंपिक्स 2024 के, उसमें जब देखा गया कि अरशद ने ज़्यादा दूर फेंका है भाला नीरज के कंपैरिजन में, तो नीरज को भी खुशी हुई और नीरज ने भी ये कहा कि अरशद काफ़ी समय से मेरे साथ खेलता आ रहा है, अच्छा खेलता है और शायद आज उसकी किस्मत चमक गई है और इसीलिए आज गोल्ड उसके हाथ लगा है, लेकिन नेक्स्ट टाइम पक्का गोल्ड भारत के नाम ही होगा। तो ये किस्से हैं दोनों ही प्लेयर्स के, लेकिन neeraj chopra जो हमारे गोल्डन बॉय हैं, उनकी मेहनत और उनकी स्टोरी से आप कितने प्रभावित होते हैं और आप क्या कहना चाहते हैं पेरिस ओलंपिक्स गेम्स को लेकर, आपको आगे के गेम को देखते हुए क्या लगता है, हमें जरूर कमेंट करके बताइए और भी ऐसे वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।